ये जो हम बोलते हैं धर्म, सूर्य पराग, चंद्र ग्रहण, ये सब विज्ञान के हिसाब से विज्ञान इसे कैसे मानता है?
धर्म अपने आप में एक स्पिरिचुअलिज्म जिसको कहते हैं वो धर्म है। और धर्म का भारत में जो धर्म का मतलब है वो सारा प्रकृति से, नेचर की एक्टिविटी से रिलेटेड है। एंटी नेचुरल कोई एक्टिविटी नहीं है धर्म में। धर्म पूरा प्रकृति को सपोर्ट करने वाला ही व्यवस्था है कि मनुष्य को उसके विषय में जानकारी हो। अब आपने जो उड़िया में अभी बोला मैं उसको समझ गया, मैं थोड़ा बहुत समझता हूँ। तो कि देखिए, आलोचना होती है और आलोचना करना सबका अधिकार है और आलोचना करना चाहिए, लेकिन सवाल यह है कि विज्ञान को उतने माइक्रो लेवल में जब समझने की आवश्यकता होती है उसके लिए एक लेवल होता है और वहाँ तक जाना पड़ता है। और जो विज्ञान में केवल मटेरियलिस्टिक की बात करते हैं, अब तो विज्ञान रहा नहीं। अब तो विज्ञान में ये होने लग गया है कि ये जो मटेरियल स्टफ है वर्ल्ड, ये ये जो पूरा यूनिवर्स है, ये जो ये जो पूरा नेचर है, ये मटेरियल स्टफ नहीं है, अब तो ये माइंड स्टफ है। क्योंकि हम लोग जब चेतना पर काम करने लगे, श्रोडिंगर ने, नील्स बोर ने, हेजनबर्ग्स ने, ये सब जब हम लोगों ने काम करना शुरू किया तो चेतना पर तो भारत, ये तो अभी से इन्होंने शुरू किया, भारत में तो इसमें बहुत पहले से इस पर काम हुआ है चेतना पर। दूसरी बात यह है कि आपके, आप जो बोल रहे हैं, आपके माइंड से जो वाइब्रेट हो रहा है वो हमारे माइंड में आ रहा है, हमारे माइंड से जो वाइब्रेट हो रहा है वो आपके चैनल के माध्यम से दर्शकों के माइंड में जा रहा है। हम जो बोलेंगे उसका एक प्रभाव पड़ेगा, उनके सोचने में प्रभाव पड़ेगा। तो पड़ता है कि नहीं पड़ता है, हैं? तो एक वाइब्रेशन है, एक मूवमेंट है, वो तो आप उसको डिनाई नहीं कर सकते हैं। दूसरी मैं आपको एक चीज़ बताऊं, ये तर्क बहुत बेमानी तर्क है, इस बे बेईमानी नहीं बोल रहा हूँ, बेमानी माने इसका कोई मतलब नहीं है, मतलब नहीं है। वो इसलिए नहीं है कि हम उसको उतना माइक्रो लेवल में और दूसरे चीज़ों के साथ संबंध करके हम नहीं देखते हैं। जैसे न्यूट्रिशन है, वो आपको बोलते हैं कि रात के बारह बजे सूर्य एकदम आपके ऑपोजिट हो जाता है। प्रति जहाँ आप हैं वहाँ से सूर्य एकदम से ऑपोजिट हो गया, अमेरिका में दिखाई दे रहा है, यहाँ सूर्य नहीं दिखाई दे रहा। तो सूर्य की रोशनी जब नहीं आएगी तो क्लोरोफिल नहीं मिलेगा, और क्लोरोफिल जब तक नहीं मिलेगा तो मेटाबॉलिज्म काम नहीं करेगा, चयापचय। तो इसलिए बोलते हैं कि रात के बारह बजे के बाद आपका लीवर जो है पॉइजनस एंजाइम रिलीज करता है, इसलिए रात के बारह बजे के बाद आपको खाना नहीं चाहिए। आप मॉडर्न ज़माने में आप बता दीजिए इसको कौन फॉलो करता है? कोई फॉलो करता है? न्यूट्रिशन बोलते हैं बारह बजे के बाद नहीं खाना चाहिए क्योंकि सूर्य नहीं है। तो सूर्य पर अगर बीच में चंद्रमा आ गया और सूर्य से पृथ्वी के बीच में कोई दीवार खड़ा हो गया तो सूर्य की रोशनी प्रॉपर नहीं आ रही है तो क्लोरोफिल नहीं मिल रहा है। क्लोरोफिल जो सूर्य से आना चाहिए, रेस से जो क्लोरोफिल आना चाहिए, वो कहीं कोई ऑब्जेक्ट उसको रोक रहा है। तो जब ऑब्जेक्ट रोक रहा है तो जितना आपको बॉडी को जरूरी एसेंशियल है उतना आपको नहीं मिल रहा है, इनटेक आपको नहीं हो रहा है। तो जब इनटेक नहीं हो रहा है तो उस समय जो भी आप खाएंगे, अभी आप हेल्दी हैं, यंग हैं, आप खा लेंगे, आपको कुछ नहीं पता चलेगा। लेकिन जब बॉडी में वो जाएगा, वो जो टॉक्सिन उसका बनेगा, वो जिस समय आपकी इम्यून सिस्टम वीक होगा, जिस समय आप बुढ़े होंगे या जिस समय आप बीमार पड़ेंगे, जब आपका इम्यून सिस्टम वीक होगा तो वो रिएक्ट कर जाएगा। वो आज नहीं करेगा, तुरंत नहीं करेगा, वो रिएक्ट करेगा, क्योंकि वो एलिमेंट आपके बॉडी में रह गया जो डिस्टर्ब डिस्टर्ब एलिमेंट। तो ये ये चंद्रमा के साथ नहीं होता है, ये सूर्य की बात कर रहा हूँ मैं, सूर्य ग्रहण में। तो सूर्य ग्रहण में अगर कोई ऑब्जेक्ट आ गया तो वो आपको आपको खाना पचने में आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम करेगा। जब खाना पचने में प्रॉब्लम करेगा तो आपके इंटेस्टाइन में यहाँ पर सब जगह टॉक्सिन जमा होगा। वो जो टॉक्सिन है वो आपका बॉडी हेल्दी है, इम्यून सिस्टम अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं करेगा। कितना भी शत्रु आ जाए, आप अगर ताकतवर है तो शत्रु आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, दुश्मन। लेकिन जहाँ आप वीक होंगे वहाँ वो अटैक कर देगा, ठीक है ना। तो इसलिए हमें उससे बचना चाहिए। चंद्र ग्रहण का खेल दूसरा है। चंद्रमा का खेल क्या है कि चंद्रमा ब्लड संचालन जो हो रहा है या आपके जो मनोदशा है, मेंटलिटी है, आपकी सोच है, उस पर चंद्रमा की जो ज्योत्सना है उसका काम करती है। और चंद्रमा की ज्योत्सना इसलिए काम करती है कि चंद्रमा को आपने देखा होगा जिस समय ज्वार भाटा आता है, देखिए पानी एकदम पूर्णिमा और अमावस्या के दिन आपको ज्वार भाटा आपको दिखाई देगा, आपके पास तो समुद्र ही है बगल में। तो चंद्रमा जो है वो लिक्विड पर काम करती है। आपके बॉडी में सेवेंटी परसेंट लिक्विड है तो उसमें वो काम करता है। तो वो आपको एक मेंटल एन एनेक्सिटी, एनजाइटी जिसे बोलते हैं, एनजाइटी आपके मन में क्रिएट कर देगा। वो प्रॉब्लम हो सकती है और कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकती है। और फिर पंद्रह दिन चौदह दिन तो चंद्रमा ऐसे भी नहीं दिखाई देता, तो क्या फ़र्क पड़ता है। हाँ, तो इसलिए उसका बड़ा न्यूट्रल प्रभाव पड़ सकता है। लेकिन सूर्य ग्रहण का आपके बॉडी पर, आपके हेल्थ पर, आपके खाना पचने पर, आज नहीं तो कल उसको आप डिनाई नहीं कर सकते हैं। ये साइंस मानता है और ये साइंस में सोचना चाहिए, क्योंकि हम लोग एक चीज़ बोलते हैं कि जो आजकल तो वेस्टर्न में भी, वेस्टर्न कंट्री में वेस्टर्न कंट्री में भी आजकल हेलियो बायोलॉजी चल गया है। हेलियो बायोलॉजी, अंतरिक्ष में कोई घटना हो रही है उससे आपके शरीर पर क्या नुकसान पड़ेगा, इस पर रिसर्च हो रहा है। हेलियो बायोलॉजी सब्जेक्ट है और हम यहाँ बात कर रहे हैं ऐसा नहीं होगा।
हम साइंस में ये कहते हैं कि हम लोग सब इंटरकनेक्टेड हैं, इंटर रिलेटेड हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए इंटर रिलेटेड हैं, इंटरडिपेंडेंट हैं, दूसरे से आश्रित हैं और इंटर रेवरेंशियल भी हैं। इंटर रेवरेंशियल माने आत्मा के साथ भी हमारा जुड़ाव है। तो जब हम, जब सब जुड़ाव है, आप बताइए साइक्लोन आ गया, आप चाहे कितना दूर हैं, आपको फर्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? बिल्कुल पड़ेगा। आपको कहीं किसी का मर्डर हो गया, दस आदमी मर गए, आप खाना खा रहे हैं, उस समय आपको टीवी पर आप देख रहे हैं कि किसी मर्डर हो गया, गुजरात में मर्डर हो गया, आप खाना खा रहे हो, आप खाना खाने का मन करेगा आपका?
मतलब सब कनेक्टेड है।
यहाँ सब इंटरकनेक्टेड, इंटरडिपेंडेंट हैं। हाउ यू कैन डिनाई कि हमारे ये ऐसा होने से हमारे को नहीं होगा, क्योंकि हम इस दुनिया से अलग आदमी हैं। आप दुनिया में हैं तो दुनिया की कोई भी घटना होगी उसका प्रभाव आपके ऊपर पड़ेगा ही पड़ेगा, इसको कोई डिनाई नहीं कर सकता।